नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे, शानदार होंगे, लगातार वीडियोस को देख रहे होंगे। पिछहत्तर हार्ड, पिछहत्तर हार्ड चैलेंज चल रहा है दोस्तों हमारा, जिसके अंतर्गत हम लोग आपको कॉमर्स के तीनों सेक्शन करवा रहे हैं कंप्लीटली। इसी संदर्भ में हमने इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। आज मैक्रो Economics की पहली वीडियो हम लोग लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं नेशनल इनकम, ठीक है ना। इसके हमने दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, जिसने नहीं देखे हैं देख लो और फिर आ जाओ इधर, फिर नेशनल इनकम का हवा मिटाएंगे। नेशनल इनकम एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बहुत सारे बालकों को बहुत सारी दिक्कतें हैं, लोग डरते हैं, डर लगता है कि भैया नेशनल इनकम पता नहीं क्या है। देखो नेशनल इनकम के अंदर भैया चार चैप्टर हैं टोटल, कितने? चार। चार चैप्टर के अंदर ये दो चैप्टर ऐसे आएंगे जिनके अंदर आपको न्यूमेरिकल देखने को मिलेंगे। समझ में आ रही है ना? न्यूमेरिकल इसमें दोनों में थ्योरी है। और ये चार चैप्टर की यूनिट ओवरऑल आपको मिलेगी भैया दस नंबर की। दस नंबर के चार चैप्टर नेशनल इनकम डिटेल में बिल्कुल खत्म करनी है हमको। बात समझे कि नहीं समझे? चलिए पहले चैप्टर से शुरू करते हैं। पहला चैप्टर जिसमें बहुत सारी टर्म्स हमको समझाई जाती हैं, उसको हम लोग शुरू करने जा रहे हैं और वहां से हम लोग शुरू करेंगे वेरिएबल्स से। देखो आपकी किताब में फ्लो थोड़ा सा अलग हो सकता है, मेरा थोड़ा सा पढ़ाने का जो सीक्वेंस है थोड़ा सा अलग है, किताब की बात है और कहाँ कैसे अलग है मैं भी वो भी बता दूंगा आपको, और कौन सा बेहतर है वो आप लोग जज कर लेना। वेरिएबल्स होते हैं वे फिनोमिना, वे चीजें जिनको हम क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, और जो चेंज किए जा जो चेंज हो जाते हैं उनको हम वेरिएबल्स कहते हैं। वेरिएबल्स दो प्रकार के यहां पर बताए गए हैं, जो हमारा मेन टॉपिक है, that is stock and flow. क्या होता है स्टॉक, क्या होता है फ्लो? स्टॉक का मतलब सामान्यतः जब भी हम कॉमर्स में पढ़ते हैं तो हमको लगता है इन्वेंट्री, गुड्स का भंडार जब भी हम पे कहीं पढ़ते हैं तो उसको हम स्टॉक कहते हैं। लेकिन स्टॉक का केवल एक ही मतलब नहीं है, स्टॉक के अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मतलब निकलते हैं। जैसे कि यहां पर जो हम स्टॉक पढ़ रहे हैं, इसका मतलब है केवल और केवल रुका हुआ। क्या है? रुका हुआ। जो चीज रुकी हुई है वो यहां पर स्टॉक कहलाएगी, और जो चीज चल रही है, जो चीज चल रही है which is in movement, जहां पर हमको मूवमेंट दिखाई दे, जहां पर हमको रेंज दिखाई दे, रेंज का मतलब क्या होता है, जहां पर हमको बैंड दिखाई दे, रेंज बैंड दिखाई दे ना, दस से साढ़े दस, और यहां पर क्या होगा, केवल दस बजे।
ये है चीज। जो चीज रुकी हुई है, थमी हुई है, वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है हमारी स्टॉक। जो चीज चल रही है लगातार उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं फ्लो। रुकी हुई चीज स्टॉक, बहती हुई चीज फ्लो। फ्लो का मतलब ही बहना होता है, तो जो चीज बह रही है वही क्या कहलाएगी हमारी फ्लो। जो चीज रुकी हुई है वो स्टॉक कहलाएगी। बात समझे ना? इसलिए हम कहते हैं स्टॉक जो होता है वो पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे होता है, पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर मेजर होता है। Point, particular point of time से मेरा तात्पर्य सुबह दस बजे, इसमें कोई रेंज नहीं है, इसमें कोई टाइम पीरियड नहीं है, ये एग्जैक्टली एक ही पॉइंट ऑफ टाइम की बात कर रहा है, दैट इज टेन ए एम। यहां पर क्या होता है, फ्लो काउंट किया जाता है पीरियड ऑफ टाइम पे। कब किया जाता है? Period of time. अब पीरियड ऑफ टाइम जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा सुबह दस से साढ़े दस के बीच, दोबारा लिख देता हूं दस से साढ़े दस, यहाँ पर एक रेंज आ गई, एक ये बैंड आ गया दस से साढ़े दस, आधे घंटे का। ये क्या कहलाएगा? फ्लो कहलाएगा। जो पॉइंट ऑफ टाइम पे है वो स्टॉक, जो बह रहा है वो फ्लो। आप इसको बेस्ट एग्जांपल एक समझो, मोबाइल से आपने फोटो खींची, फोटो पॉइंट ऑफ टाइम की होती है, एक समय की होती है, उसमें सेकंड तक भी निर्धारित है कि इस सेकंड की वीडियो फोटो है, तो वो क्या कहलाएगी? स्टॉक। लेकिन उसी मोबाइल से अगर हम वीडियो बना लें, अभी आप वीडियो देख रही हो, ये बीस मिनट, पच्चीस मिनट, तीस मिनट की वीडियो, तो इसमें रेंज आ गई ना, पच्चीस मिनट की है, यहां से यहां तक की वीडियो है। वीडियो छोटी छोटी कितनी भी बनाओगे, अरे माइक्रो सेकंड की बनाओगे, कुछ भी बनाओगे, लेकिन कुछ ना कुछ इसमें रेंज जरूर रहेगी। इसलिए वीडियो हमेशा फ्लो है और फोटो हमेशा स्टॉक है। तो जो रुक गया वो स्टॉक, जो बह गया वो फ्लो है। दो, ठीक है, दोनों बातें। बेस्ट एग्जांपल, एक और एग्जांपल क्या बन सकता है, सोचो ये पानी की टंकी है, इस पानी की टंकी में हमने पानी भर रखा, क्या भर दिया पानी की टंकी में? ऑब्वियस सी बात, पानी ही भरेंगे। और इस पानी की टंकी को हमने दो जगह से खोल देते हैं, किधर से खोल देते हैं, किधर से खोल देते हैं, खुल जा, इधर से खोल देते हैं, ठीक है। ये हमारी सप्लाई हो गई, यहाँ से ये हो गया, ये एक तरफ से हो रहा है हमारा इनफ्लो, एक तरफ से हो रहा है आउटफ्लो, ये हो गया इनफ्लो, ये हो गया आउटफ्लो। मैं आपसे पूछता हूँ एक बात, ये जो पानी भरा हुआ पड़ा है इतना, ये स्टॉक है कि फ्लो है? तो ये पानी जो भरा पड़ा है ये स्टॉक है फ्लो है? वीडियो को पॉज करके कमेंट मार के बताओ क्या है, ये स्टॉक है या फ्लो है? क्योंकि ये पानी केवल रुके हुए पानी की बात कर रहा हूं, केवल मैं उसकी बात कर रहा हूं जो पानी यहां पे भरा हुआ है, ये क्या कहलाएगा? स्टॉक, क्योंकि ये पानी ना कहीं आ रहा है और ना कहीं जा रहा है। बात समझ में आई है? लेकिन ये जो मैंने इनफ्लो किया, अगर मैं इस पानी को भरने लगूं, इसमें और ज्यादा पानी भरने लगूं, तो पानी क्या हो रहा है? बह रहा है, आ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ये क्या कहलाएगा? फ्लो।
और जब पानी अगर मैं बाहर निकाल लूं इसमें से तो पानी आउट हो रहा है, तो ये भी क्या कहलाएगा? फ्लो। ऑब्वियस सी बात, जो रुका हुआ है वो स्टॉक है, जो बह गया वो फ्लो है। इस पानी की टंकी के एग्जाम्पल को आप कहीं भी लगा सकते हैं। मैं आपसे कहूं कि मेरे बैंक में दस हजार रुपए रखे हैं आज, स्टॉक फ्लो, कमेंट करो स्टॉक। लेकिन मैंने अपने बैंक अकाउंट में दस हजार रुपए और डाले, फ्लो। मैंने अकाउंट से पांच हजार रुपए निकाले, फ्लो। बात समझे ना? मेरी संपत्ति वेल्थ आज इतनी है, स्टॉक। मेरी इनकम इतनी है, फ्लो। मेरा खर्चा इतना है, फ्लो। यानी कि जो रुक रहा हुआ है, जो पॉइंट ऑफ टाइम पे आता है, वो क्या होता है? स्टॉक होता है। और जो चीज बह रही है, चल रही है, वो क्या होती है? फ्लो होती है। बात समझ में आ रही है? इतना आसान भी नहीं है जितना तुमको लग रहा है। जैसे अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ लूं, प्रॉफिट बताओ क्या है, स्टॉक के फ्लो, प्रॉफिट, स्टॉक के फ्लो, तो बालक बताएंगे जी ये तो मार्च का है तो ये प्रॉफिट हो सकता है। नहीं, ये फ्लो है। क्यों है फ्लो? क्योंकि प्रॉफिट किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का नहीं होता, प्रॉफिट एक रेंज का होता, मंथ का होगा, ईयर का होगा। बात समझे ना? Same as loss, loss profit है क्या फ्लो है, सॉरी लॉस स्टॉक है फ्लो, तो भैया फ्लो कहलाएगा। क्यों? क्योंकि वो किसी समय का है। मैं आपसे पूछूं, दिसंबर में मैंने दस हजार यूनिट बनाई, स्टॉक है फ्लो। दिसंबर में दस हजार यूनिट बनी, स्टॉक फ्लो, फ्लो। क्यों? पूरी दिसंबर की बात हो रही है, from first December to thirty first December की बात हो रही है, that's why it is flow. बात समझे ना? लेकिन मैं बोलूं कि मैंने फर्स्ट जनवरी को इतना काम किया है, ये हो जाएगा स्टॉक। या फिर मैं बोलूं फर्स्ट जनवरी तक मेरे पास इतना सामान भरा हुआ है, वो स्टॉक हो जाएगा। तो जहां पीरियड ऑफ टाइम दिया गया हो, जहां टाइम में रेंज दी गई हो, जहां आपके वेरिएबल में ही कोई रेंज आती है, उसको हम क्या कहते हैं? फ्लो कहते हैं। बाकी जो चीज रुकी हुई है, थमी हुई है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम स्टॉक कहते हैं। बात समझ में आ गई? क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब ये जो हमारा फ्लो है, फ्लो भी दो प्रकार का, दो प्रकार का फ्लो। एक होता है मनी फ्लो और एक होता है क्या? Real flow.
मनी फ्लो और रियल फ्लो कुछ नहीं, जिस फ्लो में पैसा लग जाए वो तो हो गया तुम्हारा मनी फ्लो, और जिसमें पैसा नहीं लगता वो क्या हो जाता है, रियल फ्लो। रियल फ्लो में एक तरह से आप कह सकते हो बार्टर सिस्टम जैसी सिस्टम होता है, जिस ट्रांजैक्शंस के अंदर जिस फ्लो में आपका पैसा इंक्लूड नहीं होता वो आपका क्या कहलाएगा, रियल फ्लो, और जहां पर पैसा इंक्लूड हो जाता है वो मनी फ्लो हो जाता है। मनी है तो मनी फ्लो, नहीं है तो रियल फ्लो। समझे बात? मनी फ्लो में आ जाएगा कि मैंने आपको ट्यूशन पढ़ाया और आपने मेरे को फीस दी, ये क्या है, मनी फ्लो है। लेकिन रियल फ्लो में क्या होगा कि हमने सर्विसेज प्रोवाइड करी और बदले में हमको वीट मिल गया, तो पैसा तो कोई आया नहीं, ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा हमारा रियल फ्लो। इतनी बात याद रखो कि स्टॉक और फ्लो दो चीजें होती हैं, स्टॉक जो रुका हुआ है, फ्लो जो बह रहा है, और फ्लो भी दो प्रकार का, मनी और रियल। मनी फ्लो वो फ्लो होता है जिसमें पैसा लगा होता है, रियल फ्लो वो फ्लो होता है जिसमें कि हमारा पैसा लगा हुआ नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, ऐसी कई सारी टर्म्स और भी समझनी है अभी, ठीक है ना। पहले चैप्टर में शायद आपको ना दे रखी हो, लेकिन यहाँ आपको पढ़नी पड़ेगी। जैसे इनकम, टाइप्स ऑफ इनकम होता है actually, types of income, income के प्रकार दो प्रकार बताए गए हैं इनकम के, कौन कौन से? एक होती है हमारी ट्रांसफर इनकम, एक होती है हमारी फैक्टर इनकम। या ऐसे भी नहीं पढ़ो, आप दूसरे तरीके से पढ़ो, आप दूसरे तरीके से पढ़ो, समझो। एक है मेहनत की कमाई, कंसेप्ट दूर तक जाएगा, केवल नेशनल इनकम तक सीमित नहीं है। एक है बिना मेहनत की, एक है बिना मेहनत की कमाई। बात समझे ना, बिना मेहनत की कमाई का मतलब होता है जिसके लिए हमने कभी कुछ नहीं करा, ना किया था, ना किया है, ना करेंगे। क्योंकि किया था और अब पैसा मिल रहा है, वो भी मेहनत की कमाई है। और ये कैसी है? ये हमारी हराम की कमाई है, जिसके लिए ना हमने किया था, ना किया है, ना करें, ना करा ना करें। ऐसी इनकम को हम क्या कहते हैं? मुफ्त की कमाई। और इस, इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं ट्रांसफर इनकम। क्या बोलते हैं? Transfer income. एग्जाम्पल के तौर पे आप स्कॉलरशिप समझ लो। अब ये बोलना कि स्कॉलरशिप के लिए मेहनत करनी पड़ती है, ऐसा कुछ नहीं है। और ओल्ड एज पेंशन, विडो पेंशन भी इसमें बोल सकते हैं, विधवा पेंशन जो आती है। रिटायरमेंट पेंशन नहीं बोलेंगे क्योंकि रिटायरमेंट पेंशन तब उसको मिलती है जिसने साठ साल की उम्र तक काम करा हो। तो रिटायरमेंट पेंशन ट्रांसफर इनकम नहीं होती, मेहनत की कमाई होती है, रिटायरमेंट पेंशन नहीं होती है, ठीक है ना। सब्सिडी आ जाएगा। ये जो है हमारी कुछ हराम की कमाई है जिसके लिए हमने कुछ नहीं करा। मेहनत की कमाई दो प्रकार की, मेहनत की कमाई दो प्रकार की, एक जिसको हम कहते हैं फैक्टर इनकम और एक होती है नॉन फैक्टर इनकम। शायद आपको चैप्टर में मिले भी ना ये बात जो मैं आपको बता रहा हूं। एक होती है फैक्टर इनकम और एक होती है नॉन फैक्टर इनकम। अब एक मेरी बात ध्यान रखो हमेशा कि जब भी आपको फैक्टर शब्द दिखाई दे, आप इसको रिलेट करें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से। किससे? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से। और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं चार, land, labour, capital, entrepreneur, L L K E. क्या होते हैं? लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर। एक बार इधर लिख दूं, land, labour, capital, entrepreneur. Land के बदले में क्या मिलता है? रेंट। लेबर के बदले में वेजेस। कैपिटल के बदले में क्या मिलेगा? इंटरेस्ट। और एंटरप्रेन्योर के बदले में प्रॉफिट। यह कहलाती है हमारी क्या? फैक्टर इनकम, फैक्टर सर्विसेज। मैंने क्या बोला? फैक्टर इनकम में फैक्टर है तो फैक्टर जहां दिखाई दे उसको फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से रिलेट करो। और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चार होते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर। अब आप एक बात समझ लो यहां पे कि ये जो आपने बनाई है ना L L K E, that is factors of production, ये आपकी है फैक्टर सर्विसेज। फैक्टर सर्विसेज, बात समझे? जो आपने सर्विसेज प्रोवाइड करी, मेहनत करी है वो, और ये जो आपको उससे इनकम मिली ये आपकी कहलाएगी फैक्टर इनकम। क्या कहलाएगी आपकी? Factor income. It means factor services provide करने के बाद जो इनकम प्राप्त होती है ना दोस्तों, उसको हम फैक्टर इनकम कहते हैं। समझ लो मेहनत की कमाई। लेकिन मेहनत भी कौन सी वाली? केवल चार कामों में करी गई मेहनत। कौन कौन सी? लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर। इन चार जगह मेहनत करके जो पैसा कमाया वो फैक्टर इनकम कहलाएगा। लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ये हमारी फैक्टर सर्विसेज हैं। इनके बदले में, लैंड के बदले में रेंट, लेबर के बदले में वेजेस, कैपिटल के बदले में इंटरेस्ट और एंटरप्रेन्योर के बदले में प्रॉफिट। बात समझे कि नहीं समझे? ये क्या कहलाएंगे हमारी, ये कहलाएगी हमारी फैक्टर इनकम, और ये क्या कहलाएंगी, ये कहलाएंगी फैक्टर सर्विसेज। बात समझ में आई? इसके अलावा कोई भी मेहनत करके, जैसे बैंकिंग, जैसे टीचिंग, जैसे इंश्योरेंस, जैसे कुछ भी, इनके अलावा, इनके अलावा कुछ भी काम करके जो पैसा आपने कमाया वो आपका नॉन फैक्टर इनकम कहलाएगा। मुद्दा समाप्त हो गया। क्या? Income are of two type, मेहनत की और हराम की। मेहनत की कमाई के दो पार्ट, फैक्टर इनकम और non factor income. Factor income land, labour, capital, entrepreneur से कमाया गया पैसा फैक्टर इनकम, और इनके अलावा कहीं से ही पैसा कमाया नॉन फैक्टर इनकम। क्या कहलाएगा? नॉन फैक्टर इनकम कहलाएगा। बात समझ में आ रही है? ये हो गई भैया तुम्हारी इनकम की बात। किसी को आपत्ति प्रॉब्लम यहाँ पे है तो तुरंत पूछो, लेकिन एक बात और समझ लो, क्योंकि सर बोलते हो पूछ लो और फिर बताने लगते हो अपनी बात। सुनो, कमेंट कर देना जो पूछनी है। ट्रांसफर इनकम का नेशनल इनकम से कोई लेना देना नहीं, not included in national income, क्योंकि नेशनल इनकम कहती है हमें चाहिए मेहनत की कमाई, मुफ्त की कमाई किसने कैसे कहां क्यों कमा ली हमें मतलब नहीं है, वह बात है। हमें चाहिए भैया वो जो मेहनत से कमाया गया पैसा। मेहनत से कमाया गया पैसा नेशनल इनकम में इंक्लूड होता है, हराम का पैसा नहीं होता है, इसलिए ट्रांसफर इनकम कभी भी इंक्लूड नहीं होती। It means old age pension, it means widow pension. जो जहां से कंफ्यूजन होगी ना वही बात बता रहा हूं मैं आपको। Old age pension, widow pension include नहीं होगी, लेकिन रिटायरमेंट पेंशन हो जाएगी। क्या हो जाएगी? रिटायरमेंट पेंशन हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि उसके लिए हमने मेहनत करी है भैया, उसके लिए हमने साठ साल की उम्र तक काम करा होगा, तब रिटायरमेंट पेंशन मिली है हमें। बात समझे कि नहीं समझे? तो वो हमारी मेहनत की कमाई है, इसलिए retire the only pension which is included in the national income is known as retirement pension. एकमात्र ऐसी पेंशन जो नेशनल इनकम में इंक्लूड होती है रिटायरमेंट पेंशन होती है, उसके अलावा कुछ नहीं होता, सब फर्जीवाड़ा। आगे स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, और हमारा बोर्ड ले जाना, बोर्ड ले जाओ। और बताओ, चलो आगे आगे बढ़ेंगे टाइप्स ऑफ गुड्स। सारी छोटी छोटी चीजों को समझ गए ना, अगले चैप्टर में तुम्हारा जो सर्कुलर फ्लो वाला टॉपिक है समाप्त कर देंगे उसको। टाइप्स ऑफ गुड्स, आप देखो क्या आनंद मिलता है। टाइप्स ऑफ गुड्स में हमको पता चला कि गुड्स होते हैं भैया दो प्रकार के, हर चीज दो प्रकार की, हर चीज दो प्रकार की। सुबह से शाम हो गई, दो प्रकार नहीं खत्म हो रहे। एक होते हैं इंटरमीडिएट गुड्स ठीक है भैया, और एक होते हैं फिनाले गुड्स। कौन कौन से? इंटरमीडिएट और, चलो इसे चलने देते हैं, छोड़ो कौन सा चल रहा था, इंटरमीडिएट और फाइनल गुड्स, दो प्रकार के, इंटरमीडिएट गुड्स और फाइनल गुड्स। फाइनल तो फाइनल है ही, which are ready to consume, which are ready to consume है, काटो घोलो लगा लो, इतना easy, that is final goods. लेकिन इंटरमीडिएट गुड्स वे गुड्स होते हैं जो अभी इस्तेमाल करने के लिए तैयार नहीं है, बात समझे ना। तो इंटरमीडिएट गुड्स आपको वे गुड्स हैं जो दो कैरेक्टरिस्टिक जिनके अंदर आपको दिखाई दे जाए, जिन गुड्स के अंदर आपको ये दो कैरेक्टरिस्टिक दिखाई दे जाएं वो तुम्हारे इंटरमीडिएट कहलाएंगे। कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक? पहली भैया अभी इनमें फर्दर प्रोडक्शन होना बाकी है, it means they are not ready. अभी इनमें इनको खरीदूंगा फिर इनका कुछ और बनाऊंगा तब बेचूंगा, अभी इनमें फर्दर प्रोडक्शन करना है, तो ये क्या कहलाएंगे मेरे इंटरमीडिएट गुड्स। जैसे मैंने बोला कि भैया मैंने जो है लेदर मंगाई है और उस लेदर की ना बेल्टें बनाऊंगा और बेल्टें बेचूंगा, तो मेरे लिए लेदर क्या कहलाएगा? इंटरमीडिएट गुड, जिसका कुछ और बना के बेचूंगा। बात समझे कि नहीं समझे? जिसका कुछ और, मैंने चावल खरीदा है और बिरयानी बना के बेचूंगा, चावल की बिरयानी बना के बेचूंगा भाई साहब, ये मेरे लिए चावल क्या कहलाएगा? इंटरमीडिएट कहलाएगा, क्योंकि मैंने इसको कुछ और बना के बेचा। तो जिसको हम खरीदते हैं इस पर्पस के साथ कि, कि इसका कुछ और बना के बेचेंगे, बात समझे ना, जिसमें फर्दर प्रोडक्शन अभी होनी बाकी है, उसको हम क्या कहते हैं भैया? उसको हम कहते हैं इंटरमीडिएट गुड्स। पहली कंडीशन। दूसरी, जो आपने रीसेल के लिए खरीदी है, मतलब आपने खरीदी है लेकिन आप उसको कंज्यूम नहीं करोगे, आप ऐसा का ऐसा ही आगे बेच दोगे। तो इंटरमीडिएट गुड्स की दो कैरेक्टरिस्टिक, एक में तो आप उसे खरीदे कुछ और बना के बेच रहे हो, और एक में आप क्या कर रहे हो, ऐसा का ऐसा ही बेच रहे हो। दोनों ही कंडीशन में जैसा इस्तेमाल करने के लिए बनी है वैसे तो इस्तेमाल करी नहीं ना आपने। नहीं आ रही बात समझ में, समझे कि नहीं? चावल का एग्जाम्पल उठा था, चावल को आगे बढ़ाते हैं। एक ग्रोसरी शॉप पर, परचून की दुकान पर चावल खरीदा गया है, दुकानदार ने चावल खरीदा, क्यों खरीदा? क्योंकि वो उसको बेचेगा, तो उसके लिए क्या है, उसने रीसेल के लिए खरीदा, तो उसके लिए क्या कहलाएगा? ये इंटरमीडिएट गुड्स कहलाएगा। दुकानदार से, उस दुकानदार से वो चावल खरीदा किसने? बिरयानी वाले ने। उस चावल की बिरयानी बना के फिर वो बेच रहा है।
हम्म, तो उसके लिए क्या बना, उसके लिए भी इंटरमीडिएट है। क्यों? क्योंकि वो उसको रीसेल नहीं कर रहा, लेकिन कुछ और बनाकर बेच रहा है। आप ध्यान से सोचो, परचून की दुकान वाले ने चावल को, चावल बनाया क्यों है? चावल इसलिए बनाया किसान ने कि भैया इसे बनाओ और घर में बैठ कर खाओ। लेकिन क्या परचून की दुकान वाले ने खाया? नहीं खाया। क्या बिरयानी वाले ने खाया? नहीं खाया। एक ने तो ऐसा का उठा के उठा के बेच दिया और एक ने उसका कुछ और बना के बेच दिया। दोनों ने जिस हिसाब से उसको कंज्यूम करने के लिए कहा गया था वैसे तो कंज्यूम करा नहीं। तो इंटरमीडिएट गुड्स सामान्यतः वही जुगाड़ वाली बात है, इंटरमीडिएट गुड्स वही गुड्स होते हैं जिनको जिस हिसाब से कंज्यूम करने के लिए बनाया जाता है ना वैसे कंज्यूम ही नहीं होते। वो वो कंज्यूम होते ही नहीं है, वे यूज होते हैं। कंज्यूम करने का मतलब उपभोग है, खा लिया दैट इज उपभोग, और कुछ और बना के बेच रहा हूं तो यूज कर रहा हूं मैं उसका, बात समझे कि नहीं? लेकिन जो कंज्यूम हो जाते हैं वो कहलाते हैं फाइनल गुड्स। मैंने चावल खरीदा, घर में बनाया और भाई साहब सटक गया, ये फाइनल गुड है। नहीं यार बात समझ में ना तो सिर्फ मैंने रिसेल करा ना कुछ और बना के बनाया उसका बेचने के लिए, मैं तो उसे बनाकर खुद ही चबा गया। ये क्या कहलाएगा? ये फाइनल गुड है। तो final goods basically are those goods जिनको मैंने खरीदा और खरीद कर डब्बा खोला, इस्तेमाल कर लिया, कंज्यूम कर लिया। They are consumed but they are not consumed, they are used, they are used and they are consumed. समझे नहीं समझे? समझे कि नहीं समझे भैया? क्लियर है बात, समझ में आ रही? एनी दिक्कत? जैसे और सुन लो भैया, मैंने लैपटॉप खरीदा और उस लैपटॉप को घर में लाके इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, कंज्यूम कर लिया ना, डब्बा खोल के इस्तेमाल कर लिया ना, फाइनल गुड। लेकिन उसी लैपटॉप को क्रोमा वाले ने खरीदा है। अब क्रोमा वाला क्या करेगा? क्रोमा वाला उसे लगाएगा दुकान पे और आगे बेच देगा किसी को, रीसेल कर रहा है। क्या उसके लिए वो फाइनल गुड है? नहीं, इंटरमीडिएट है, वो रीसेल कर रहा है। बात समझे कि नहीं समझे? क्लियर है ना? मोबाइल की दुकान पे मोबाइल वाले ने चार मोबाइल खरीदे आगे बेचने के लिए, क्या उसने कंज्यूम कर लिया? नहीं, उसने डब्बा ही नहीं खोला, जैसा डब्बा आया एग्जैक्टली वैसा का वैसे ही बेचेगा। ये इंटरमीडिएट है। लेकिन उस डब्बे को खरीद के और मैंने डब्बा खोल के इस्तेमाल करना चालू कर दिया, फाइनल गुड है। तो जो कंज्यूम कर लिया वो फाइनल है, जुगाड़ है, कहीं नहीं लिखी है बात, मैं आपको बता रहा हूं। जो डब्बा खोल के इस्तेमाल कर लिया तो फाइनल गुड, और डब्बा खोल के इस्तेमाल करा लेकिन कुछ और बनाने को, इंटरमीडिएट, रिसेल कर दिया इंटरमीडिएट। बात समझ में आ गई? एनी दिक्कत नहीं तो आ गए। फाइनल गुड्स भी दो प्रकार के भैया, फाइनल गुड भी दो प्रकार, सब दो प्रकार के, सब दो प्रकार के हैं, बात समझे ना? किसी के दो भाई हों उनसे भी कह देना भाई आप लोग हो दो प्रकार के। तो फाइनल गुड दो प्रकार के, एक कहलाते हैं हमारे कंज्यूमर गुड और एक कहलाते हैं <coughs> capital goods. Consumer goods and capital goods. दोस्तों ध्यान से समझना, कंज्यूमर कौन होता है? भाई ड्राइव करने वाला ड्राइवर, टीच करने वाला टीचर, कंडक्ट करने वाला कंडक्टर, हेल्प करने वाला हेल्पर। इसी को आगे बढ़ाते रहो कमेंट सेक्शन में, हैं। उसी प्रकार से कंज्यूम करने वाला कंज्यूमर होता है, जो कंज्यूम करता है। देखो परचेज करना और कंज्यूम करना दोनों अलग-अलग बातें हैं। जरूरी नहीं है कि जिसने परचेज करा वही कंज्यूम कर रहा हो। मेरे घर वालों ने मोबाइल खरीदा और खरीद कर मुझे दे दिया कि ले बेटा जी ले अपनी जिंदगी। तो यहाँ पर कस्टमर कौन है? कस्टमर है जिसने खरीदा, और कंज्यूमर कौन है? जिसने उसका इस्तेमाल करा। समझे कि नहीं समझे? तो customer and consumer can be same person exactly, but customer and consumer can be different. बिल्कुल सौ परसेंट बात है, सेम पर्सन भी हो सकते हैं और अलग-अलग भी हो सकते हैं, नो प्रॉब्लम वाली बात है। ठीक है दोस्तों, चलिए फिलहाल कंज्यूमर वो है जिसने उसको खरीद के इस्तेमाल कर लिया। दूसरा भैया कैपिटल गुड्स। देखो कैपिटल का मतलब होता पूंजी, और पूंजी का मतलब होता बिजनेस में लगाया हुआ पैसा। बात समझे ना? तो capital goods are those goods, capital goods way goods होते हैं जिनको हम अपनी पूंजी से खरीदते हैं। भाई बिजनेस में लगाया हुआ पैसा, बिजनेस में पैसा लगाया किसमें? गुड्स में लगाया होगा ना, उन गुड्स को क्या नाम देंगे? Capital goods. जैसे मशीन बिजनेस में लगाया हुआ सारा जितने भी गुड्स हैं वे सारे क्या कहलाएँगे? कैपिटल गुड्स कहलाएँगे। और आसान शब्दों में इजी कर देता हूं, consumer goods are those goods जो घर में इस्तेमाल होते हैं, हाउस होल्ड इस्तेमाल करते हैं, और capital goods are those goods जिनको कौन इस्तेमाल करता है? प्रोड्यूसर इस्तेमाल करता है। बात समझे कि नहीं समझे? क्लियर है? आपत्ति है? नहीं आपत्ति है? और सुन लो, ये जो कैपिटल है ना, कैपिटल का मतलब क्या होता है? कैपिटल का मतलब होता है पूंजी, पूंजी का मतलब होता है बिजनेस में लगा हुआ पैसा, और बिजनेस में पैसा हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए लगाया जाता है। कैसे लगाया जाता है? लॉन्ग टर्म के लिए। इसलिए जुगाड़ याद रखना, कैपिटल शब्द जहाँ दिखाई दे उसके ऊपर नीचे आगे पीछे कुछ भी लिखा हो उसको रिलेट कर देना लॉन्ग टर्म से, चाहे वो कैपिटल गुड्स हो, चाहे वो कैपिटल मार्केट हो, चाहे वो कैपिटल अकाउंट हो, चाहे वो कैपिटल कुछ भी है, जहाँ दिख जाए कैपिटल ट्रांजैक्शंस भी है, लिख दो कैपिटल का मतलब लॉन्ग टर्म, उसके साथ जो होगा शॉर्ट टर्म हो जाएगा। ये कैसे जहाँ पे जुगाड़ काम करता है वो समझते हैं। फिलहाल फाइनल गुड्स पे आते हैं। फाइनल गुड्स दो प्रकार के, कंज्यूमर और कैपिटल। फाइनल गुड होते कौन से हैं? जिनको खरीद के इस्तेमाल कर लिया। खरीद के इस्तेमाल अगर घर में कर रहे हो तो कंज्यूमर गुड, और खरीद के इस्तेमाल भैया पैसा कमाने के लिए कर रहे हो, क्योंकि कैपिटल का मतलब होता है पूंजी, पूंजी का मतलब होता है बिजनेस में लगाया हुआ पैसा। तो ये वे गुड्स हैं जो आपने बिजनेस में लगा रखे हैं। बिजनेस में गुड्स क्यों लगाए जाते हैं? पैसा कमाने के लिए।
बिजनेस में पैसा क्यों लगाए जाते हैं गुड्स? पैसा कमाने के लिए। तो जो पैसा कमाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हो, फाइनल गुड्स are those goods जिनको हम इस्तेमाल करते हैं पैसा कमाने के लिए, तो कैपिटल गुड्स, और घर में इस्तेमाल कर रहे हैं तो कंज्यूमर गुड्स। जैसे मैंने एक गाड़ी खरीदी, अब खरीद के घर पे खड़ी कर रखी है, अपना रिश्तेदारी में घूमते हैं, इधर उधर घूमने जाते हैं, परिवार को लेते हैं, मजे मारते हैं खूब, तो ये कैसे गुड्स कहलाएगी? ये कंज्यूमर गुड कहलाएगा। बात समझे ना? लेकिन इसी गाड़ी को अगर मैं ओला में लगा दूं और ओला में लगा के दबादब जो है बुकिंग पे बुकिंग और पैसा पे पैसा, पैसे पे पैसा, मोटा पैसा छाप दूं, तो क्या हो जाएगा? Capital good. मैंने लैपटॉप खरीदा, घर में इस्तेमाल करा, कंज्यूमर गुड्स, लेकिन वही लैपटॉप अपनी कंपनी में इंस्टॉल करवा दूं, कैपिटल गुड्स। समझे कि नहीं? आटा पीसने की नहीं, गेहूं पीसने की, आटा तो होता ही पीसा पिसाया, गेहूं पीसने की मशीन लाया और केवल अपने घर का ही जो गेहूं होता है उसको ही पीसता हूं, किसी और बाहर वाले का नहीं, कंज्यूमर गुड। लेकिन सबके गेहूं पीस पीस कर पैसा कमाने लगूं तो कैपिटल गुड्स। बात समझे कि नहीं समझे? सो कंज्यूमर गुड्स वे गुड्स होते हैं जिनको हम खरीदते हैं अपने घर में, और कैपिटल गुड्स वे गुड्स होते हैं जिनको हम पैसा कमाने के लिए। इसीलिए कंज्यूमर गुड्स के ऊपर किया गया खर्चा कंजप्शन एक्सपेंडिचर कहलाता है। क्या कहलाता है? कंजप्शन एक्सपेंडिचर, कि भाई तुम्हारे कंज्यूम करने पर जो पैसा खर्च हुआ कंजप्शन एक्सपेंडिचर। और कैपिटल गुड्स वे गुड्स होते हैं जो कि पैसा कमाने के लिए लगाए गए हैं, पैसा कमाने के लिए किया गया खर्चा इन्वेस्टमेंट कहलाता है, इसलिए इसको इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर ना बोल दें। अरे क्या बन जाता है, क्या बोलेंगे इसको? इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। ये कंजप्शन एक्सपेंडिचर, वो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। बात समझ में आ गई? और सुनो कि भैया कैपिटल गुड्स तो बिजनेसमैन लगाता है, तो हम ये कह सकते हैं क्या कि capital goods are those goods जो बिजनेसमैन लगाता है, क्योंकि कैपिटल गुड्स तो बिजनेस में लगे हैं तो बिजनेसमैन लगाता होगा। तो और सुन लो डिटेल, एक कैटेगरी और पढ़ लेते हैं जिसको हम कहेंगे प्रोड्यूसर गुड्स। क्या नाम देंगे? प्रोड्यूसर गुड। भाई कंज्यूमर गुड को कंज्यूमर खरीद रहा, तो प्रोड्यूसर गुड को कौन खरीदेगा? प्रोड्यूसर खरीदेगा। अब जो प्रोड्यूसर गुड्स खरीदता है ना, वो भी दो प्रकार के, वो भी दो प्रकार के, दो प्रकार के कैसे? क्योंकि अलग पेन से लिखेंगे, क्योंकि वो खरीदेगा या तो खरीदेगा भैया शॉर्ट टर्म के लिए, आप समझना बात को, क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे डाटा सारा, या फिर खरीदेगा लॉन्ग टर्म के लिए। बात समझे ना? अगर प्रोड्यूसर शॉर्ट टर्म के लिए कोई वस्तु खरीदता है ना, तो वो कहलाता है रॉ मटेरियल। बहुत दूर तक जाएगा बेटा कंसेप्ट जो मैं आपको बता रहा हूं।
बहुत दूर तक जाएगा ये, कहां कहां के कंसेप्ट दूर कर देगा तुम्हें खुद नहीं पता। शॉर्ट टर्म प्रोड्यूसर जो गुड्स शॉर्ट टर्म के लिए खरीदता है वो रॉ मटेरियल कहलाता है। प्रोड्यूसर जो गुड्स शॉर्ट टर्म के लिए खरीदता है वो रॉ मटेरियल कहलाता है, और प्रोड्यूसर जो लॉन्ग टर्म के लिए खरीदता है ना वही कैपिटल गुड्स कहलाता है, वही कैपिटल गुड्स कहलाता है। तो जो गुड्स हमारा प्रोड्यूसर लॉन्ग टर्म के लिए खरीदता है, जैसे कि मशीन, जैसे कि मशीन है ना, मशीन हो गया, लैंड हो गया, फर्नीचर, ये सारी चीज़ें जो हम खरीदते हैं जिनसे हम पैसा कमाने की उम्मीद करते हैं, वो सारा हमारा लॉन्ग टर्म के लिए खरीदे गए कैपिटल गुड्स कहलाता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है ना, ये बात समझ में आ गई। आगे सुनो, कंजप्शन एक्सपेंडिचर या कंज्यूमर जो गुड्स होते हैं ना, ये इनमें कई कैटेगरी बन जाती हैं। जैसे सबसे पहली कैटेगरी बनती है ड्यूरेबल गुड्स की। क्या होता है? Durable goods. दूसरे आते हैं सेमी ड्यूरेबल। कौन से? Semi durable goods. और तीसरे आते हैं नॉन ड्यूरेबल। कौन से? Non durable goods. और लास्ट में आ जाती हैं तुम्हारी बाकी सर्विसेज। अब ये क्या लींद है वो भी समझते हैं। भैया देखो, ड्यूरेबल का मतलब होता है जो लॉन्ग टर्म के लिए इस्तेमाल किया। ड्यूरेबिलिटी का मतलब, ड्यूरेबिलिटी का मतलब होता है वो कितने समय तक हमारे साथ रहेगा, है ना। ड्यूरेबल गुड्स वे गुड्स होते हैं जो लॉन्ग टर्म तक आठ दस साल हमारे साथ रहेंगे, वे ड्यूरेबल गुड्स जो आठ दस साल रहेंगे। सेमी ड्यूरेबल लॉन्ग टर्म के लिए रहेंगे लेकिन उतने नहीं जितने ड्यूरेबल रहते हैं। मतलब ड्यूरेबल अगर आठ दस साल रह रहे हैं तो सेमी ड्यूरेबल मान के चलो चार पांच साल चलेंगे हमारे साथ। बात समझ में आ गई? जैसे ड्यूरेबल में तुम्हारी गाड़ी आ गई, सेमी ड्यूरेबल में कपड़े आ गए, और non durable use and throw, केवल एक बार इस्तेमाल की जाने वाली चीज, केवल एक बार इस्तेमाल की जाने वाली चीज, उसके बाद उसको फेंक देते हैं तो उसको नॉन ड्यूरेबल। ठीक है, लास्ट में सारी सर्विसेज आ जाती हैं, लास्ट में उसकी सर्विसेज आ जाती हैं। अब ये जो मैंने आपको बात बताई ना, types of consumer goods, durable, semi durable, non durable, ये केवल कंज्यूमर गुड्स से रिलेट नहीं करेगा, ये आपको प्रोड्यूसर गुड्स से रिलेट कर देगा। बारहवीं क्लास है, सीधा प्रश्न नहीं आता। आपसे पता प्रश्न क्या पूछा जाएगा? आपसे प्रश्न छू-, पूछा जाएगा, मित्रों हमें एक बात बताइए कि नॉन ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स कौन से होते हैं?
नॉन ड्यूरेबल का मतलब हुआ यूज एंड थ्रो, और प्रोड्यूसर गुड्स का मतलब जो प्रोड्यूसर खरीदता है। तो नॉन ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स यानी कि वे प्रोड्यूसर गुड्स जो यूज एंड थ्रो होते हैं, दैट इज रॉ मटेरियल। तो जब आपको नेशनल इनकम में एग्जामिनर ये कहना चाहेगा ना कि भाई साहब रॉ मटेरियल या शॉर्ट टर्म वाले गुड्स प्रोड्यूसर के, तो वो डायरेक्टली नहीं बोलेगा, वो घुमा के लाएगा नॉन ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स, या फिर बोले ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स। तो ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स क्या कहलाएंगे भैया? ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स कहलाएगा कौन सा, कहां ले गया मैं इसको? ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स कहलाएगा, ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स कहलाएगा कौन सा? कैपिटल गुड्स। समझे कि नहीं समझे? समझे? नॉन ड्यूरेबल यानी कि जो बहुत कम समय के लिए प्रोड्यूसर खरीद रहा है वो रॉ मटेरियल है, लॉन्ग टर्म के लिए जो प्रोड्यूसर खरीदता है वो कैपिटल गुड्स है। तो तीन टाइप मेन हमने पढ़े, इंटरमीडिएट, फाइनल और प्रोड्यूसर गुड्स, तीनों हमको क्लियर हो गई हैं। इसकी अगर फोटो खींचनी है तो स्क्रीनशॉट लो, जो भी करना है जल्दी करो, ठीक है ना। आज की सेवा यहाँ पे हम करेंगे समाप्त। इसी के आगे का कंसेप्ट और इन्हीं चीजों को इस्तेमाल करके आगे का कंसेप्ट पढ़ेंगे, तो अगली वीडियो तब देखना जब ये वाली खत्म कर दो, वरना अगली मैं ना पल्ले पढ़ने का भैया कुछ भी, ठीक है ना। इसको पढ़ लेना डिटेल में। मिलते हैं कल, टाटा बाय बाय।